हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो ए 24 नॉलेजे ओफिशल यूटूब चैनल आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जोईन इंडियन नेवी के वेकेंसी के बारे में जोकी निकाली गई थी इंडियन नेवी एमार पोस्ट के लिए इसका ओनलाइन फोर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं स्टेप बाइ स्टेप प्रोसेस के बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फ्रेंट्स यहाँ पर आपको इस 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 लिए आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में जॉबरास्ता.com का ओफिशल लिंक मिलेगा वहां से आप इसकी जानकारी को प्राप्तिक कर सकते है साथ में फ्रेंट्स आपको अप्लाई ओनलाइन का लिंक भी मिल जाएगा आप इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद फ्रेंट्स आप इसके ओनलाइन पोर्टल पर पहुँच जाएंगे यहाँ पर फ्रेंट्स दो ही डेटेल आपको फिल करनी होती हैं मेंली स्टार जो कि आपका registration है एक आपका login है तो फ्रेंस यदि आपने पहले कभी जोइन इंडिया नेवी का form फिल किया है तो आप इस email आईडी और इस password के थुरू यहां से login कर सकते हैं और अपने आगे की process को complete कर सकते हैं यदि फ्रेंस आप new candidate है आपने अभी तक registration नहीं किया है तो आप इस दिये गए register tab पर click करेंगे और उसके बाद आपके सामने दो option आपके सामने open होंगे एक है आपका अधार virtual ID आप इस पर click करेंगे और इस पर click करने के बाद फ्रेंस आप अधार virtual ID पर जो है अपना यहां पर क्रमांक डालेंगे जो की 16 digit का होता है यदि फ्रेंस आपके प नीचे आपको virtual ID जो है मिल जाएगी इसके बाद फ्रेंस यहां पर जो भी अधार कार से link mobile number है वो आप यहां पर देंगे इसके बाद यह declare करेंगे यह capture code डालेंगे और यहां से stand OTP करेंगे आपकी register mobile पर एक OTP जाएगी और उसके बाद वो OTP verify करने के बाद आप फ्रेंस य आपको कोई भी आपके पास जो ID है voter ID, driving license, pen card या 10th या 12th की passing certificate, passport card तो आप कोई भी यहां पर दे सकते हैं तो कुछ भी आप यहां select कर लीजिए जो भी आप select करेंगे उस ID का आपको यहां number देना है उस ID का आपको यहां scan copy देनी है उसका friends आपको यहां पर upload proof देना है आपका जो address proof है इसके बाद यहां से आपको यहां पर आपके नाम की entry करनी है तो first name जो है आपका यहां पर जरूरी है यहां आपको यहां पर mandatory है देना होगा जो कि आपकी 10 की mark sheet में आपके enter है यहां आपके पास middle name है आपके पास last name है आप उसकी entry कर सकते हैं नहीं तो आप इसको blank छोड़ देंगे इसके बाद है आपका mobile number का option तो यहां पर आपको आपका active mobile number देना है इसके बाद आपके father या mother name आप यहां पर दे सकते हैं इसके बाद फ्रेंस अगर बात करें next option की तो वह है आपके garden name यहां पर दी फ्रेंस आपका कोई garden है तो आप उसका नाम भी या छोड़ देंगे इसके बाद pen card का option है देना चाहते हैं तो आप दी जिये नहीं तो इसको भी blank छोड़िये यहाँ पर date of birth का option है तो आप यहाँ पर दिये इस calendar से आपकी जो भी date of birth है वो आप select कर सकते हैं इसके लिए फ्रेंस आप यह official notification है वो देख सकते हैं या फिर आप इसमें registration करना चाहते हैं सिफ तो आप registration भी कर सकते हैं आपकी given detail के उपर और जो भी आपकी qualification है आपकी LGT है उसके इसाब से जो भी ongoing vacancy होगी वो आपको वहाँ पर show कर देगा अब अगर आपके पास नहीं है एक भी तो आप यहाँ पर no mark की entry भी कर सकते हैं है इसके बाद जो second option है वो है आपके educational details का तो फ्रेंस यहाँ पर जो है आपको highest qualification आपकी select करनी है कि आपकी जो highest qualification है वो क्या है वो आप यहाँ पर देखिए एक बर आप यहाँ पर select कर लेंगे तो यहाँ पर हम अभी इसी form के बारे में बात कर रहे हैं तो यहाँ पर तेंद पास आपसे मागा गया है तो हम यहाँ पर सिर्फ ही select कर लेते हैं इसके बाद है additional qualification ज़िए आपके पास कोई additional qualification है तो वो भी आप यहाँ से select कर सकते हैं नहीं तो आप इसको blank छोड़ देंगे इसके बाद है account detail का option तो इसमें देखिए आपको यहाँ पर आपको mail ID देनी है तो आपकी mail ID दे दिजिए इसके बाद यहाँ से आपको password generate करना है तो password देखिए आपका 6 character कम से कम और maximum 20 character का होना चाहिए एक lower case एक uppercase और एक special character और एक visit आपको enter यहाँ करनी होगी तो फ्रेंस यहाँ पर password आपको कैसे जनरेट करना है तो देखिए आपको password आप ऐसा generate कर सकते हैं कि आपका एक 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 या दो अक्षा आप जो भी आप capital रखना चाहें इसके बाद आपको कम से code आपको दिया गया है यह capture code डालना है इसके बाद यहाँ से फ्रेंस आपको आई agree करना है आई agree to terms and condition करना है और उसके बाद यहाँ पर SMS language preference आपको देनी है कि English या Hindi में किसमे आप लेंग्वेज में आप SMS चाहते हैं और उसके बाद आप यहाँ से इसको save कर सकते हैं इसके बाद यहाँ पर आपको एक message शो करेगा account successfully created मतलब जो आपका account है वो successfully created हो चुका है अब आपको आपकी mail ID जो आपने दी है उस पर जाना है बहाँ पर आपको एक link मिलेगा और उससे आपको जो आपका दी है वो automatic delete आपकी हो जाएंगी इसके बाद आपको नेस प्रोसेस पर चलना होगा तो फ्रेंस आपकी जो mail ID का inbox है यहाँ पर आपको जोइन इंडियन नीवी का एक mail मिलेगा आपको click here पर click करना है इस पर click करने के बाद आपकी जो verification process से वो start हो जाएगी और आपको यहाँ पर mobile verification करना है इसके लिए फ्रेंस आपको यहाँ पर enter OTP करनी है जो कि आपके mobile पर आई होगी और यह जो capture code है यह डाल कर आपको यहाँ से इसको verify कर लेना है तो फ्रेंस इसके बाद जैसे ही आप अपना mobile verification भी complete कर लेंगे इसके इसको login कर लेंगे login करने के बाद फ्रेंस आपको जो आपके particulars है education details है आपके address details है वो सभी आपको यहाँ पर fill करनी है highest qualification जो आपने select की है वो detail आपको यहाँ पर show करेगी इसके बाद यहाँ पर है percentage by आपके marking system है या फिर आपका CGPA system है वो आपको यहाँ अप्रोड करना है ज उसमें जो formula लिखा हुआ है वो आपको यहाँ पर scan करना है और उसके बाद आप इसको यहाँ पर upload कर सकते हैं जो क्या आपको instruction में मिल जाएगा तो आपके mark sheet के आगे या पीछे आप देख सकते हैं कहाँ पर conversion का detail लिखी हुई है उसके बाद आप उसको scan करके यहाँ पे PDF मे इसमें upload कर सकते हैं पर यहाँ आपकी marking scheme है तो आपको करना क्या है यहाँ पर आपका total marks आपको यहाँ बताने हैं कि आपके total marks कितने का आपका exam हुआ था और आपने कितने number इसमें gain किये थे जिससे परेंस आपकी जो percentage है वो automatic calculate होकर नीचे आ जाएगी इसके बाद यहाँ पर और देख सकते हैं यदि आपके किसी other board में जो exam है वहाँ पर कहाँ पर लिखा होता है तो आपके serial number जहाँ पर भी लिखे हैं mark sheet में वो आप यहाँ एंटर करेंगे इसके बाद state का नाम आपको देना है कि किस state ने वो exam आपका conduct किया है इसके बाद उसी इसाब से आपको यहा यहाँ पर 10 की जो mark sheet है आपकी वो upload करनी है PDF file में इसके बाद यहाँ पर passing certificate आपको upload करना है यदि एक condition है आपके पास passing certificate नहीं है issue नहीं हुआ है या आपके पास है ही नहीं तो आप दुबारा से जो आपने आप mark sheet upload की है वो दुबारा से आप passing certificate में उसको upload कर सकते हैं इसके आपको यह image दी गई है यह आपको यहाँ देनी है और आपको save कर लेना है अगर यहाँ पर आपकी qualification 12 है या फिर बी टेक है या फिर डिपलोमा है जो जिस भी education से आप यहाँ पर उस detail को fill करेंगे उससे related detail आपको यहाँ फिल करनी होगी यहाँ पर हम बात कर रहे हैं MR post के लि होना है आपको यहाँ पर MR की वेकेंसी या फिर आपकी LGT के हिसाब से आपको automatic detail आपको provide हो जाएंगी आप बहाँ पर जाकर इसकी detail को check कर सकते हैं आगे apply कर सकते हैं इसके बात फेंस आपकी यहाँ पर address का option है तो यहाँ पर आपको address जो है आपकी two lines में आपको यहाँ पर fill क करना है तो आपका जोबी address है जो आप लिखते है वो आप यहाँ पर fill करेंगे first line में और उसके बायाँ यहां पर second line में भी उसको लिख देंगे ।्सके बात यहां से आप आपका state है वो आप state यहां से choose करेंगे इसके बाद यहां से आप करेंगे आपका district choose और आपका जो pin code है वो आप यहां पर कर देंगे mention इसके बाद friends यहां पर आपका जो mobile number है आपकी जो email ID है वो आपको यहां show करेगी अगर इसके अरावा कोई other email ID आप देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं नेस्ट option है correspondence address का जड़ी आपका permanent और correspondence same है तो आप इस same as पे click करेंगे अलग-अलग है तो आप इसकी manually अलग-अलग entry कर सकते हैं इसके बाद friend जो option है वो है आपके देखिए passport size photograph का और एक है आपके signature का और एक है आपका residence proof यह dimension का तो आपको यह detail आपको यहां fill करनी है अब हम यहां पर सिर्फ अभी करके देखते हैं photograph and signature को upload क्योंकि अगर किसी के पास अगर dimension नहीं है तो friends यह आपका upload होता है या नहीं होता है इसके बिना उसकी detail अब हम देख लेते हैं तो friends यहां तक मैंने बिना मूल निवास या dimensional certificate चढ़ा कर इसको यहां तक submit कर दिया है यहां पर आपके पास है तो आप अराम से उसको upload कर सकते हैं पर किसी के पास नहीं है तो उसके बिना भी आपका काम यहां तक चल जाएगा इसके बाद friends यहां पर देखिया आपका जो form है अभी तक complete हो चुका है यहां पर आप password chain करना चाहते हैं आपके educational particulars में edit करना चाहते हैं communication में detail में change करना चाहते हैं या फिर आपके जो अधार card है उसको update या verify करना चाहते हैं आपने अधार card से इसमें registration नहीं किया है और आप करना चाहते हैं तो अपना अधार card number update या verify आप कर सकते हैं यहां पर यह detail आप फिल कर देंगे सब चीज़ आपके complete कर देंगे आपको यहां पर option मिलता है current opportunities का आपको इस पर click करना है click करने के बाद friends यह देखिए आपको option मिलता है you can apply for these jobs तो आपको यहां पर देखिए sellers के अंदर या officer के अंदर अभी कोई vacancy है नहीं अगर होती भी है तो आपकी eligibility के हिसाब से जो भी आप eligible हैं वो आपको यहां show करेगी इसके बाद friends यहां पर आपको option देखने को मिलता है apply now का आपको इस पर click करना है इसके बाद friends यहां पर कुछ instructions आपको यहां पर देखने को मिलते हैं आपको यहां पर instructions दिए गए हैं I agree कि आपको इन तीनों पर ही click करना है और यहां से apply now उपर click कर देना है इसके बाद फ्रेंस जो आपके form है यह देखिए आपका यहां पर complete होगा 9 step में तो यहां पर देखिए सबसे पहले आपको मिलता है first name, आपका middle name, आपका नाम जो भी आपने starting में पहले fill कर चुके हैं वो आपको यहां detail fill करने को देखने को मिल जाती है आपको बस यहां से यह declare करना है और save and nest करना है इसके बाद फ्रेंस जो detail है वो आपके 10th qualification की है तो यहां पर देखिए आपने यह detail भी आप पहले fill कर चुके है आपको बस यहां से इसको save and nest करना है इसके बाद फ्रेंस जो third option है वो आपके military record का है यदि आप पहले से enrolled है, discharge है या फिर NCC का certificate है आपके पास तो आप अराम सुन को दे सकते हैं नहीं तो आप यहां पर no रहने देंगे और इसको भी यहां से आप save and nest कर देंगे इसके बाद फ्रेंस जो आपका address है वो फ्रेंस आप यहां पर यह भी पहले fill कर चुके हैं तो आपको यहां पर भी simply इसको save and nest ही करना है इसके बाद फ्रेंस जो fifth step है हमारा इसमें आपको बताना है कि आपको इस entry के बारे में कैसे पता लगा इसके बाद जो option है वो है आपके upload documents का तो यहां पर देखिए क्योंकि आप पहले से ही document upload कर चुके हैं अब यहां पर state residence proof है वो apply करने के लिए आपको यहां पर देना जरूरी है तो आपको यहां पर upload करना होगा क्योंकि पहले यहां पर जो registration है उसमें यह आपका अनिवारे नहीं है आप register कर सकते हैं बिना moon लिवास के पर आप जब apply करेंगे तो आपको यहां पर moon लिवास देना होगा इसके बाद जो option है वो आपके indicate priority का है तो आप देखिए यहां पर जो vacancy है आपकी chef की है hygienist की है steward की है तो आप किसी में भी इसमें जो है आप preference दे सकते हैं पहले number पर जिश से को सेकंडर में पर देना चाहते हैं इसको आप देनाचाहते हैं 멋 using लिवास दैंगे इसके बाद है choice of location तो यहां पर देखिए आपको choice of location जो है आपको यहां पर select करनी है इसके बाद friends आपको यहाँ पर बस करना क्या है save and nest इसके बाद friends आपने अब तक जो भी detail फिल की है उसका preview आपको यहाँ पर show करने लगेगा आप सभी detail को यहाँ चेक कर सकते हैं नहीं अगर आपको कोई गल्थी दिखती है last priority के option तक तो आप यहाँ पर इसको save and make payment पर click करेंगे इसके बाद friends जो option है वो है आपके select payment gateway का तो यहाँ पर देखिए आपको किसी भी gateway को चूज कर सकते हैं यदि आप ATM payment gateway चूज करना चाहते हैं या फिर SBI payment gateway करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर किसी को भी select कर सकते हैं इसके बाद है refund policy तो आपको इस पर I agree करना होगा इसके बाद आप नीचे आएंगे यहाँ पर आपकी category आपको select करनी है तो देखिए other अगर आप select करते हैं तो आपको यहाँ पर जो है fees देनी होगी जो की 250 रुपे है उसाथ में ज जो card certificate है वो आप यहाँ से upload कर देंगे इसके बाद फ्रेंस आप इसको save and nest यहाँ से कर सकते हैं अगर payment की बात यहाँ से करें तो आपको यहाँ पर इस make payment टैब पर click करना है और उसके बाद फ्रेंस यह online portal आपका इसमें start हो जाएगा यहाँ पर आप debit card के मार्दियम से आपको करना होगा confirm confirm करने के बाद फ्रेंस आपको यहाँ पर आपके card की detail डालनी है card का expired date, card holder name, card का CVV number और एक character आपको type करने है और यहाँ से आपको कर देना है pay और अगर फ्रेंस बात करें SCST candidate के लिए तो आपको declare करना है आपका card certificate आपको उपर upload करना है और उसके बाद य जैसे आपका payment approved होगा या फिर आप SCST candidate है आप सीधे ही इस step पर पहुंचेंगे जो आपके सामने यहाँ पर open होगा जिसमें आपको यहाँ देखने को मिलेगा your application has been submitted successfully आप यहाँ से आपका number of track or your application status है वो track कर सकते हैं यहाँ पर click करके और यहाँ से आप download कर सकते हैं आपका application application form जिसमें आप इस पर click करेंगे उसके बार आपको यहाँ पर देखिए open video save file का option मिल जाएगा आप किसी भी मार्जम से इसको save करके अपने computer पर रख सकते हैं तो यहाँ पर मैंने आपको detail बता दी है join Indian Navy का MR post आप कैसे fill कर सकते हैं step by step process के बारे में और अगर कोई भी step पर कह पर भी आपको दिक्कत है तो friends आप हमें comment box में comment करके पूछ सकते हैं या फिर हमारी जो job website है jobraasta.com महा पर जाकर भी आप सभी detail को check कर सकते हैं तो friends आशा करता हूं आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा तो please like कीजिए subscribe कीजिए share कीजिए और देखते रहिए 824 knowledge and last thanks for watching